हेलो दोस्तों, आपके सामने यहाँ पे कुछ रूल्स लिखे हुए हैं। आपने ये रूल्स कहीं ना कहीं ज़रूर देखे होंगे और डेफिनेटली आपने इन रूल्स को अपने मैथ की कैलकुलेशन में अप्लाई भी किया होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसके पीछे का लॉजिक क्या है, इनके जो ट्रांसफॉर्मेशन या फिर प्लस वाली चीज़ माइनस में हो जाता है, माइनस वाली प्लस में, ये जितने भी रूल्स हैं इनके पीछे का आपको मैं लॉजिक बताऊँगा। आपको बस वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करते हैं तो आपका बहुत ही ज़्यादा घाटा होने वाला है, आपको इसके पीछे का लॉजिक नहीं पता चलेगा। फ्रेंड्स, आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टेबल एंड नॉलेजेबल वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इस लॉजिक को समझाने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटी सी इक्वेशन लिखता हूँ और उस इक्वेशन के थ्रू मैं इस लॉजिक को आपको समझाऊंगा। यहाँ पे मैंने एक सिंपल सी इक्वेशन लिख दी है, two x is equal to six. यहाँ पे मैंने एक सिंपल सी इक्वेशन लिख दिया। इक्वेशन क्या होती है फ्रेंड? इक्वेशन होती है वेरिएबल एंड कांस्टेंट के बीच में रिलेशनशिप। अब वेरिएबल क्या है? जो भी आपके अल्फ़ाबेट्स है वो हो गया आपकी variable A to Z, and जो कांस्टेंट है वो आपके नंबर हो गए वन टू, जो भी आपकी काउंटिंग है वो आपके हो गए कांस्टेंट। तो ये होती है इक्वेशन, वेरिएबल और कांस्टेंट के बीच में जो रिलेशनशिप होता है वो होता है इक्वेशन। अब देखिए दोस्तों, जो अब हम इन फॉर्मूलाज को अप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई वाली चीज़ इक्वल के उधर जाके क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है। अब जैसे कि मैं इस इक्वेशन को सोल्व करूँगी, सिंपल सी इक्वेशन मैंने लिखी है आपको समझाने के लिए, two x equals to six. अगर मैं इसको सोल्व करूँ तो मैं आप कैसे करेंगे, यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो सिक्स, ये मल्टीप्लाई में टू है तो डिवाइड में टू आ जाएगा, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी फ्रेंड्स, थ्री। ये तो आपने करा इस फॉर्मूला से, इस रूल से कि हाँ अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में है तो वो इक्वल के उधर जाके डिवाइड में हो जाती है। अब बताओ दोस्तों, आपने यहाँ पे किया क्या, ये रूल आपने अप्लाई क्यों किया? हम ये रूल जब अप्लाई करते हैं जब हमें किसी वेरिएबल की पावर या फिर जो हमें आंसर निकालना है, मैक्सिमम केस में हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी रहती है, वेरिएबल का आंसर निकालना रहता है, हमें अपना आंसर निकालना रहता है, हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी रहती है, इसलिए हम इन रूल्स का अप्लाई करते हैं किसी भी इक्वेशन में से वेरिएबल की वैल्यू निकालने के लिए। बट फ्रेंड्स, अगर मैं इसको यहाँ से अगर मैं किसी और तरीके से x की वैल्यू थ्री निकालता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप उसको समझ सकते हैं। तो ये इक्वेशन मैं दोबारा लिख रहा हूँ, two x is equal to six. अब मैं आपको फ्रेंड्स को समझाने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ। इक्वल इक्वेशन का मतलब ये होता है, अगर आप कोई भी चीज़ लेफ्ट हैंड साइड में करते हो तो वही आपको सेम चीज़ राइट हैंड साइड में करना पड़ता है। मैंने ये चीज़ आपको अपनी वीडियो में कई बार बता रखा है। अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में कोई चेंज करते हैं तो आपको वही same change right hand side में भी करना है। इक्वल के अगर आपने लेफ्ट साइड में कोई चेंज करा तो आपको वही चेंज राइट साइड में भी करना है। जैसे कि यहाँ पे अगर two x equal to six है, अगर मैं यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड इक्वल के इधर लेफ्ट वाले पार्ट को अगर मैं टू से डिवाइड कर दूँ, टू एक्स को टू से डिवाइड कर दूं तो मेरे को सिक्स को भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ से अगर मैंने दोनों साइड टू से डिवाइड करा तो टू से टू कट गया और टू से सिक्स कट गया थ्री टाइम। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से भी एक्स की वैल्यू जो आई फ्रेंड थ्री आई। अब जैसा कि आप फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जब ऊपर ये सोल्व करा था यहाँ पे भी x की वैल्यू थ्री आई और यहाँ पे भी x की वैल्यू थ्री आई, बट ऊपर वाले केस में मैंने इस रूल का अप्लाई करा था कि मल्टीप्लाई वाली चीज़ इक्वल के उधर जाती है डिवाइड में हो जाती है और वाइज वर्सा अगर डिवाइड की चीज़ है राइट साइड में तो वो इक्वल के लेफ्ट साइड में आती है तो मल्टीप्लाई भी हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे जब पहले इस इक्वेशन को सोल्व करा तो मैंने इस रूल का अप्लाई करा था, मल्टीप्लाई वाली चीज़ डिवाइड में चली गई थी राइट साइड में जाकर, जैसा कि यहाँ पे टू मल्टीप्लाई में था लेफ्ट साइड में तो इक्वल के उधर आके राइट साइड में क्या हो गया ये डिवाइड में। बट जो मैंने सेकंड बार जब इसको सोल्व करा तो मैंने इस रूल से सोल्व नहीं करा, मेरे को क्या करना था, जब भी आप इस रूल से सोल्व करते हो तो आपको मैक्सिमम क्या करना पड़ता है, वेरिएबल की वैल्यू निकालनी पड़ती है। जैसा कि यहाँ पे भी आपने देखा एक्स की वैल्यू आपने थ्री निकाल दी, बट मैंने इसको दूसरे तरीके से करा। मैंने क्या करा, मुझे पता कि अगर मेरे को कोई इक्वेशन दी है, अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में कोई चीज़ करता हूँ तो वही मुझे सेम चीज़ राइट हैंड साइड में करनी पड़ती है। तो मैंने वही करा, मैंने क्या करा, मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी थी। एक्स की वैल्यू क्यों निकालनी थी, क्योंकि जब भी हम इन फॉर्मूलाज को, इन रूल्स को जब भी हम यूज़ करते हैं तो मैक्सिमम केस हम वेरिएबल की वैल्यू ही तो निकालते हैं। तो मैंने सोचा कि अगर वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है तो मैं ऐसे भी निकाल सकता हूँ ना, मेरा इससे कुछ इफेक्ट पड़ा इस इक्वेशन में। क्यों, क्योंकि मैंने जो चीज़ लेफ्ट हैंड साइड में करी है, जो इक्वल लेफ्ट पार्ट में करी है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने टू से डिवाइड करा, वही सेम चीज़ मैंने राइट साइड में भी करी है, टू से मैंने इसे डिवाइड करा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे सिंपल यहाँ से टू से टू कट गया और यहाँ पे जब मैंने टू से से डिवाइड करा तो क्या आया, थ्री आया आपका। तो देखिए दोस्तों हुआ क्या, आप इसे ध्यान से देखिए, यहाँ पे जो मल्टीप्लाई वाला जैसे टू था वो यहाँ पे इक्वल के राइट साइड में आके क्या हुआ, डिवाइड में ही हुआ। बट इसको सिंपल बनाने के लिए हमने डायरेक्ट फॉर्मूलाज बना दे कि मल्टीप्लाई वाली चीज़ इक्वल के उधर जाके डिवाइड में हो जाती है, और डायरेक्टली हम करते वही है। जैसे कि अगर हम इसे ऐसे भी सोल्व करें तो ये बहुत थोड़ा लेंथ हो जाएगा, दोनों तरफ टू से डिवाइड करो देखने में भी थोड़ा अजीब सा लगेगा, इसलिए हम डायरेक्ट हमने रूल्स बना रखे कि मल्टीप्लाई वाली चीज़ जो इक्वल के उधर जाती है डिवाइड में हो जाती है। हमने यहाँ पे करा ही क्या है, मल्टीप्लाई वाला टू जो था यहाँ पे, यहाँ पे हम डिवाइड में लेकर आए थे, यहाँ पे भी क्या हुआ, मल्टीप्लाई वाला टू डिवाइड में आ गया, ये टू तो कैंसिल ही हो गया। तो दोस्तों हुआ कुछ नहीं था, बस हमने अलग से ये रूल बना दिया कि हाँ मल्टीप्लाई वाला चीज़ डिवाइड में जाता है। मैं एक और फ्रेंड्स एग्जांपल लेके समझाता हूँ, अब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर आपको अभी तक समझ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे सेकंड एग्जाम्पल लिख दिया, जैसे कि आप देख सकते हैं four x minus eight equals to four. ये क्या है आपके फ्रेंड्स एक इक्वेशन है। मैंने आपको क्या बताया, अगर आप लेफ्ट हैंड साइड में कोई चेंज करते हैं तो आपको वही same change right hand side में करना पड़ता है। और मैंने आपको ये भी बताया जब भी हम इन रूल्स को अप्लाई करते हैं, जब भी दोस्तों हम इन रूल्स को अप्लाई करते हैं तो हम मैक्सिमम क्या करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू निकालते हैं। जैसा कि आप देख भी सकते हैं यहाँ पे हमने एक्स की वैल्यू निकाली, तो जब भी हम इन रूल्स को अप्लाई करते हैं हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी होती है, तो डायरेक्टली हम कह सकते हैं हम इन रूल्स का जो यूज़ करते हैं वो क्या करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू निकालने के लिए करते हैं। अब जैसा कि मैं इन रूल्स को यहाँ पे यूज़ नहीं करूँगा, इस इक्वेशन से मैं क्या कहते हैं, जो मैंने सेकंड मेथड यहाँ से करा था दोनों साइड टू से डिवाइड, यहाँ पे आपको हर साइड टू से डिवाइड नहीं करना, आपको देखना कि आपको वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है। तो आप क्या कर सकते हो कि वेरिएबल की वैल्यू आ जाए, आपको क्या करना है, उसको अपोजिट करना है, जो चीज़ आपको हटानी है उसका अपोजिट करना है। अब जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे four x minus eight equal to four लिखा है। अब मुझे यहाँ से वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है। वेरिएबल की वैल्यू क्यों निकालनी है, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे ये रूल जो है इससे डायरेक्ट मैक्सिमम वेरिएबल की वैल्यू निकाली जाती है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे माइनस का एट है, अगर मैं यहाँ पे प्लस का एट लिख दूँ, मैं लिख के दिखा दूँ फ्रेंड, जैसे ये फोर एक्स है, यहाँ पे माइनस का एट है, अगर मेरे को इस माइनस का एट हटाना है, क्यों हटाना है फ्रेंड, बस मुझे यहाँ पे एक्स की वैल्यू चाहिए, तो एक्स की वैल्यू चाहिए तो जितना भी उसके साथ है सब कुछ हटाना पड़ेगा, ये फोर भी हटाना पड़ेगा, ये माइनस एट भी हटाना पड़ेगा, बस एक तरफ वेरिएबल बचना चाहिए, एक तरफ क्या कहते हैं कांस्टेंट बनना चाहिए, कोई नंबर बचना चाहिए। तो इसलिए हम यहाँ से माइनस एट को हटाएंगे और फोर को भी हटाएंगे। तो माइनस एट को हम कैसे हटा सकते हैं, अगर मैं माइनस एट की जगह प्लस एट ले आऊँ, माइनस एट और प्लस एट क्या हो जाएंगे, कैंसिल। तो मैं यहाँ पे अगर प्लस एट ऐड करता हूँ तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अगर जो चीज़ आप लेफ्ट हैंड साइड में करते हो वही चीज़ आपको सेम चीज़ राइट हैंड साइड में भी करनी पड़ती है। तो यहाँ पे मैंने प्लस एट करा था, तो मैं राइट हैंड साइड में भी इक्वल के राइट पार्ट में भी प्लस एट करूँगा। तो इससे करने से मेरा क्या फ़ायदा हुआ, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो माइनस एट है, माइनस एट और प्लस एट तो हो गए कैंसिल, ठीक है दोस्तों। Four x is equal to ये फोर प्लस एट कितना हो गया दोस्तों, ट्वेल्व। अब देखिए दोस्तों मैंने क्या बताया था, इन रूल्स का हम अप्लाई क्यों करते हैं, इन रूल का हम यूज़ क्यों करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू निकालने के लिए। तो यहाँ से हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है। वेरिएबल की वैल्यू कैसे निकलेगी, एक तरफ वेरिएबल होना चाहिए और एक तरफ कांस्टेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे फोर है, अब मेरे को ये फोर मल्टीप्लाई में है, अब फोर मेरे को यहाँ से हटाना है, बस वेरिएबल की वैल्यू चाहिए। तो मैंने क्या कहा था, उसका अपोजिट करना पड़ेगा। अगर ये मल्टीप्लाई में है, अगर मैं इसको डिवाइड कर दूँ फोर से ही, तो यहाँ से फोर से फोर कट ही आएगा। बट मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, अगर आप कोई भी चेंज लेफ्ट हैंड साइड या फिर राइट हैंड साइड में करते हो तो वही सेम चेंज आपको दूसरी तरफ करना पड़ेगा। अगर आप लेफ्ट में कोई चेंज करते हो तो आपको राइट में करना पड़ेगा, अगर आप लेफ्ट में फाइव ऐड करते हो तो राइट में भी करना पड़ेगा, अगर लेफ्ट में फाइव सब्ट्रैक्ट करते हो तो राइट में भी करना पड़ेगा। जो भी आप लेफ्ट हैंड साइड में करोगे या फिर राइट हैंड साइड में करोगे वो चेंजेस दोनों जगह करने पड़ेंगे। अब जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फोर से डिवाइड करा, तो दोस्तों जो मैंने आपको बताया तो उसके अनुसार आपको राइट साइड में भी फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैंने इक्वल के राइट पार्ट को भी फोर से डिवाइड कर दिया। तो मैं जब इसको फोर से डिवाइड करूँगा तो ट्वेल्व फोर से कितने टाइम में कट जाएगा, थ्री टाइम्स में। तो यहाँ से आपकी जो एक्स की वैल्यू आई वो दोस्तों क्या आई, थ्री आई। तो ये मैंने अपने मेथड से करके बताया कि कैसे हम बिना रूल्स को अप्लाई करते हुए कर ऐसे वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर मैं इसी को अगर रूल के अकॉर्डिंग करूँ तो कैसे निकलेगा, मैं ये इक्वेशन दोबारा लिख देता हूँ, four x minus eight is equal to four. Rule के अकॉर्डिंग क्या कहता है, जो माइनस वाली चीज़ होती है वो इक्वल के उधर जाके कैसे हो जाती है, प्लस की। तो four x equal to four plus eight, तो four x is equal to eight plus four कितने हो गए दोस्तों, ट्वेल्व। और यहाँ से ये फोर क्या है, मल्टीप्लाई में है, तो रूल के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, फोर डिवाइड में आ जाएगा, तो ट्वेल्व डिवाइडेड बाई फोर। तो यहाँ से कितनी वैल्यू आ गई फ्रेंड, एक्स की वैल्यू आ गई यहाँ पे थ्री। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो, आप किसी भी तरीके से करिए आपका आंसर वही आएगा। तो मैंने आपको क्या बताया था कि ये जो रूल्स होते हैं, ये ये जितने भी ये रूल्स हैं, इनसे मैक्सिमम क्या करते हैं, वेरिएबल की वैल्यू निकालते हैं। अगर हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी है तो इसको हमने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया कि मल्टीप्लाई वाली चीज़ equal के उधर जाके डिवाइड में हो जाएगी। क्यों? अगर कोई चीज़ मल्टीप्लाई में अगर हम उसे उसी उसका अपोजिट करेंगे तो हमें डिवाइड करना पड़ेगा, और अगर हम लेफ्ट साइड में डिवाइड कर रहे हैं तो वो चीज़ तो कट जाएगी। तो अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में कर रहे हैं तो हमें राइट हैंड साइड में भी वही करना पड़ेगा। तो जब हम राइट हैंड साइड में डिवाइड करेंगे तो ऑटोमेटिकली हुआ क्या दोस्तों, जो लेफ्ट हैंड की जो चीज़ थी मल्टीप्लाई में वो equal के उधर आके डिवाइड में तो हुई, क्योंकि लेफ्ट हैंड वाला पार्ट तो कट गया। अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर एक्स डिवाइडेड बाय मैंने फोर करा। अब यहाँ पे इनडायरेक्टली हुआ क्या, फोर से फोर तो कैंसिल हो गया, बट जब मैंने लेफ्ट हैंड साइड में फोर से डिवाइड करा तो मुझे राइट हैंड साइड में भी करना पड़ेगा, नहीं तो इक्वेशन इम्बैलेंस हो जाएगी। तो मैंने फोर से यहाँ पे राइट हैंड साइड में भी डिवाइड करा, तो इनडायरेक्टली हुआ क्या, फोर से फोर तो कट गया और यहाँ पे फोर डिवाइड में हुआ। तो हुआ क्या, देखिए दोस्तों यहाँ पे फोर मल्टीप्लाई में था, अगर मैं डिवाइड नहीं करता तो होता क्या, फोर मल्टीप्लाई में था तो equal के उधर आगे क्या हो गया, डिवाइड में। तो यही लॉजिक है फ्रेंड इसके पीछे का कि हम इन रूल्स को अप्लाई क्यों करते हैं। हमें वेरिएबल की वैल्यू निकालनी रहती है और वेरिएबल की वैल्यू निकालने के लिए हम इन रूल्स का अप्लाई करते हैं। I hope friends आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल एंड इंटरेस्टेबल रही होगी। तो फ्रेंड ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।